मुख्य रीजन क्या रहा?
मुख्य रीजन यही है ज़मीन का मसला है। बोला कि एक दफ़ा तो हमें कई दफ़ा लोग आकर के धमकी दिया करते थे। शहर में कुछ ज़मीन का मसला था जिसमें 19 लाख रुपया वो दिया।
कौन दिया था उन्नीस लाख?
आरिफ जमाल 19 लाख रुपया दिया हुआ है। बाद में मुझे पता लगा कि कोई मन्नू पांडे है जो हरी मिला एक दो दफ़ा और उसके बाद से यही बड़ा एक मुद्दा हो सकता है यही बड़ा सलमान का नाम इसी वजह से आ रहा है।
मतलब तो यही एक बड़ा मुद्दा तो नहीं रहा है।
सलमान भी है और ये ज़मीन का मसला में ये मन्नू पांडे है।
अच्छा।
पुलिस इसको लिपापोती कर रही है। पुलिस
नमस्कार, मैं हूं आकाश, आप जुड़ चुके थे पब्लिक थिंक से। लगातार हम दिखा रहे हैं आपको कि बिहार में कैसे अपराध बढ़ते जा रहे हैं। अभी कुछ ही दिन पहले सिवान में अपराध को लेकर लगातार लोग त्रस्त थे। ओवैसी के पार्टी के जिला अध्यक्ष आरिफ जमाल की हत्या कर दी गई थी और इसको लेकर लगातार बवाल होते रहे हैं। खानापूर्ति के लिए दो लोगों को तो गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन ये दो लोग कौन थे, कहाँ से आए थे, ये पता करना बहुत ज़रूरी था। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर उनके भाई हमारे साथ हैं, इनसे बात करते हैं कि क्या पूरा मामला था, क्यों अभी तक पुलिस सही जगह पे नहीं पहुंच पाई है। जिन लोगों ने गोली चलाई उनको तो गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन सही मास्टरमाइंड कौन था ये जानते हैं। हमारे साथ जनाब ये बताइए कि आपके भाई की हत्या का मुख्य रीजन क्या रहा?
मुख्य रीजन यही है ज़मीन का मसला था कुछ पॉलिटिकल मसला है उनका दोनों मसले हैं।
हम्म। हम्म।
मसले ये हैं कि मेरा भाई बराबर फ़ोन किया करता था हमको और बोलता था भैया मेरे साथ बहुत बड़ा ट्रेजिडी होने वाला है मुझे आभास हो गया है।
हम्म।
हम बोले कि ऐसे क्यों कौन है?
हम्म।
बोला कि एक दफ़ा तो हमें कई दफ़ा लोग आकर के धमकी दिया करते थे।
हम्म।
उसके बाद से सलमान के कुछ लोग आए और बोले तुम बहुत ज़्यादा कूद रहे हो।
हम्म।
कुछ शहर में कुछ ज़मीन का मसला था जिसमें 19 लाख रुपया वो दिए हुआ है वो।
कौन दिया था उन्नीस लाख?
आरिफ जमाल 19 लाख रुपया दिया हुआ है। 19 लाख रुपया जो आरिफ जमाल ने दिया है उस मसले को ही लेकर के इसका हत्या किया गया है।
वो उन्नीस लाख इनको नहीं मिला?
नहीं मिला। वो मांगता था बार बार तो वो जिसको दिया उसे यही कहता था कि वही 19 लाख रुपया तुम पे खर्च कर देंगे और तुम्हारा हत्या करा देंगे।
हम्म।
उससे हत्या से आठ दिन पहले उसका पकड़ा पकड़ी भी हुआ है, मारा पिटी भी हुआ है उसका, लेकिन वो हम पूछते रह गए, नाम नहीं उस टाइम बताया था।
अच्छा। हम्म।
लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि कोई मन्नू पांडे है जो हरिहांस का है और सलमान है और कुछ उसका दोस्त वगैरह भी हैं, सब सलमान के ही दोस्त वगैरह लोग हैं जो सिवान में पकड़ के लक्ष्मीपुर में उसको रोके थे ये लोग, सलमान के ही लोग, और बोले कि तुम अब यहाँ से दुनिया से चले जाओगे, ज़मीन का मसला और ये कोई चीज़ इस तरह से बहुत फड़फड़ा रहे हो राजनीति में भी और तुम अपने ज़मीन का भी मसले को लेकर पड़ रहा।
हम्म। हम्म। अच्छा। तो इतना सारा मामला हुआ तो कभी वो पुलिस के पास क्यों नहीं गए?
पुलिस को उसने हमसे नहीं बताता था, वो बहुत प्रेशर देने पे हमसे बताता था वो, और सर्वर से तो कुछ शेयर नहीं किया करता था, लेकिन मुझसे बराबर शेयर किया करता था, क्योंकि हम ही उसको और कई बार राजनीति में लाने वाले हम ही आदमी हैं उसको।
हम्म। हम्म। हम्म।
राजनीति में जब लेके आए तो उसको सारा चीज मसला वो यही बोलता था।
तो ये पूरा मामला कहीं ना कहीं और अपने को सुरक्षित करने के लिए कहीं गए होंगे ना?
ये सुरक्षित करने के लिए खान ब्रदर्स के पास वो दो तीन दफा गया हुआ सिर्फ, और खान ब्रदर्स से मतलब मिला एक दो दफा, और उसके बाद से यही बड़ा एक मुद्दा हो सकता है, यही बड़ा मुद्दा होगा क्योंकि सलमान का नाम इसी वजह से आ रहा है।
हम्म। तो यही एक बड़ा मुद्दा तो नहीं रहा है?
सलमान भी है और ये ज़मीन का मसला में ये मन्नू पांडे है।
अच्छा
पुलिस इसको लिपापोती कर रही है, पुलिस से हम संतुष्ट नहीं है।
कैसर भाई, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि सिवान में ये जो पुलिस ने दो लोगों को पकड़ लिया, उसके बाद से कहा कि जेल से ये पूरा खेल खेला गया है, रिशु पांडे ने हत्या कराई है, लेकिन रिशु पांडे के साथ कौन लोग मिले थे ये जानकारी पुलिस ने दी आपको?
हाँ। हाँ। जी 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 जी। हाँ हाँ हाँ। नहीं, पुलिस ने अभी तक कोई जानकारी नहीं दी मुझे कि रिशु पांडे के साथ कौन सा है मतलब लोग। वो कल यही कह रहे हैं कि अभी कोर्ट खुलने दे और जो रिशु पांडे को रिमांड पे लेंगे उसके बाद पता लगेगा। लेकिन मैं संत पुलिस के इन कार्रवाइयों से मैं संतुष्ट नहीं हूँ।
सलमान का नाम कैसे आपने लगे?
सलमान के नाम क्योंकि मेरा भाई खुद बताया था, हम्म। आरिफ जमाल मुझे खुद बताया था कि सलमान के कुछ लोग मुझे लक्ष्मीपुर में कहीं रोके हुए थे।
ये सलमान कौन है?
मुझे नहीं पता सलमान कौन है, मुझे नहीं।
ये सलमान कौन है ये पता नहीं है। और आपको बता दें कि अभी दो तीन दिन पहले ही एक और गोली कांड हुआ था, एक ग्लास हाउस है, उनके मालिक पे भी जमीन को लेकर उनको धमकाने को लेकर गोली मारी गई, गोली चलाई गई थी उनके, और वही दोनों लोग चलाए थे जिन लोगों को पुलिस ने पकड़ा है आरिफ जमाल के हत्या के मामले में। तो कहीं ना कहीं ये तार जुड़ता नजर आ रहा है। आखिर में ये बड़ी घटना जो अंजाम दिया गया है और इसमें खान ब्रदर्स के पास इनके भाई जाते हैं, कैसर भाई के जो छोटे भाई जिनकी हत्या हो चुकी है वो जाते हैं, और जाने के बाद जब ये मामला पता चलता है कि किसी और बाहुबली लोगों के साथ ये मिल गए हैं, तो उन लोगों को ये समस्या सामने आती है कि अब ये कहीं ना कहीं हमारे साथ भी घात हो सकती है, तो इससे पहले ही उनकी हत्या करा दी जाती है। तो ये पूरा मामला आपको समझ में आया, मुझे लग रहा है।
जी जी, मुझे तो यही लग रहा है, हंड्रेड परसेंट यही लग रहा है कि इसमें वही मसला है कि जैसे खान ब्रदर्स के पास गया वो, ये लोग डर गए उससे।
हम्म।
हो सकता है कि कहीं ऐसा नहीं कि आरिफ हमारे साथ कोई मामला करा दे या खान ब्रदर्स कुछ कर दे, इस वजह से इससे पहले आरिफ जमाल का ही हत्या कर दिया गया।
ये एक बहुत बड़ा सवाल और बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि खान ब्रदर्स के पास जैसे ही संरक्षित होने के लिए, बचने के लिए कुछ पार्टियों में दिखने लगे जब आरिफ जमाल, तो उसके पहले ही, क्योंकि 19 लाख का मामला था, 19 लाख इन्होंने दे रखा था जमीन के लिए, शायद वो जमीन लिखी भी गई है क्या?
हाँ, जमीन रजिस्ट्री भी हो गई है, लेकिन वो जमीन मतलब गलत कब्जा में भी नहीं आया, जमीन कब्जा में नहीं।
कब्जे में नहीं है, जमीन लिखी जा चुकी है, कब्जे में नहीं है, जमीन कहाँ है, कौन सी जमीन है, ये जानकारी नहीं है। और इसी 19 को लाख को लेकर यह पूरा मामला हुआ है। जैसे ही खान ब्रदर्स के पास संरक्षित होने के लिए, उस जमीन को कब्जा करने के लिए ये लोग जाते हैं, इनके भाई जाते हैं, उसके बाद से उनकी हत्या कर दी जाती है। तो ये पूरा मामला यहाँ साफ समझ में आ रहा है, लेकिन पुलिस क्या जांच कर रही है, किस पे थोप रही है और किन किन लोगों को इसमें नेम्ड कर रही है, आगे इन लोग ये लोग किन लोगों को नेम्ड करेंगे, कोर्ट खोलने के बाद ये शायद पता चलेगा। लेकिन फिलहाल ये घटना जो है कहीं ना कहीं दो गुटों के बीच का है और ज़मीन के मामले में 19 लाख का मामला है। फिलहाल इस पर पुलिस आगे क्या कार्रवाई करेगी ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन सिवान में लगातार निर्मम हत्या होना और लगातार गोलीबारी होना, लोगों को डराना धमकाना, ये एक बहुत बड़ा सवाल है पुलिस के कार्यशैली पर भी। सिवान से कैमरा पर्सन विक्की के साथ आकाश।